tanmay agarwal, इस खिलाड़ी का आपने नाम तो नहीं सुना होगा, लेकिन इस खिलाड़ी का कारनामा सुनेंगे तो आप चौंक जाएंगे। जिस तरीके से इस खिलाड़ी ने परफॉर्म किया, जिस तरीके से hyderabad के ओर से खेलते हुए इसने कारनामा किया, मतलब इतिहास रच दिया। इससे पहले ये कारनामा किसी खिलाड़ी ने ना किया था, ना सिर्फ भारतीय, मतलब इंटरनेशनल रिकॉर्ड बना दिया इस खिलाड़ी ने। बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस था tanmay agarwal स्वतः, जिस तरीके से खेल रहे थे, हर एक एंगल से, बाउंड्रीज की बात करें, स्ट्राइक रेट की बात करें, मतलब हर एक एंगल से उन्होंने सबको अचंभित कर दिया।
बिल्कुल, इंडिया और इंग्लैंड के बीच में सीरीज चल रही है तो सबको ही पता है, लेकिन वहीं hyderabad और आंध्र प्रदेश के बीच में Ranji Trophy खेली जा रही है।
बिल्कुल।
इंग्लैंड की टीम तो बैज़बॉल नहीं दिखा पाई, लेकिन असली बैज़बॉल दिखाया tanmay agarwal ने। tanmay agarwal ने 300 रन जड़ दिए और ओवरऑल फास्टेस्ट ऐसे बल्लेबाज बन गए जिन्होंने सबसे तेजी से फर्स्ट क्लास cricket में 300 रन बनाए हैं। इसके पहले आपको बता दें कि ये रिकॉर्ड जो था वो मॉरिस के नाम था, एक सौ इक्यानवे गेंदों में उन्होंने बनाया था, लेकिन अब उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया tanmay agarwal ने।
बिल्कुल। बिल्कुल श्वेता, जिस तरीके से सबसे तेज तिहरा शतक बनाया मात्र 147 गेंद में, मतलब बहुत बड़ी बात है। 147 बॉल में आप 300 रन बनाते हैं तो एक बहुत अच्छी काबिलियत है आपके अंदर।
हम्म
और साथ ही साथ ना 300 रन की बात छोड़ दीजिए, 200 रन भी उनके सबसे तेज बने थे। अगर किसी भी भारतीय खिलाड़ी की बात करें तो सबसे तेज 200 रन बनाने वाले खिलाड़ी भी बने मात्र 119 गेंद में 200 रन की पारी। मतलब बैक टू बैक ऐसा होता है कि हम देखते हैं सेंचुरी बनाता है कोई खिलाड़ी, या तो ऐसा भी देखा गया कि सेंचुरी बनने से पहले ही स्लो हो जाते हैं खिलाड़ी, फिर सेंचुरी बन गया तो और स्लो हो गया कि दोहरा शतक बनाएंगे, तिहरा आते हुए और स्लो हो गए। लेकिन ये खिलाड़ी मतलब जिस पेस से इसका पेस बढ़ता ही जा रहा है, century, double century, triple century, pace रुक ही नहीं रहा इस खिलाड़ी का। जिस तरीके से परफॉर्म किया, मतलब ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस, चौके छक्कों की बौछार, मतलब सिर्फ बाउंड्रीज में ही बात कर रहे थे ये।
बिल्कुल, टी ट्वेंटी I वाली बल्लेबाजी पूरी दिखाई है tanmay agarwal ने। चलिए एक बार उनके स्टैट्स पे नजर डालते हैं कि किस तरीके की बल्लेबाजी करी है Ranji Trophy में tanmay agarwal ने। आप देख सकते हैं कि तीन सौ छियासठ रन बनाए हैं सिर्फ और सिर्फ एक सौ इक्यासी गेंदों में, जिसमें से चौंतीस चौके लगाए हैं और छब्बीस छक्के लगाए हैं। स्ट्राइक रेट इनका दो सौ दो दशमलव दो एक का है, मतलब दो सौ के ऊपर के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी करी है। ऐसे ही आप इनकी काबिलियत जो है परख सकते हैं कि कितने उम्दा खिलाड़ी है tanmay agarwal.
बिल्कुल श्वेता, और इन्होंने रिकॉर्ड बनाया कि फर्स्ट क्लास cricket में सबसे ज़्यादा छक्के मारने का, 26 छक्के इनके बल्ले से है, इससे ज़्यादा छक्का किसी ने फर्स्ट क्लास cricket में एक मैच में नहीं मारा था। और साथ ही साथ एक और रिकॉर्ड बनाया कि बाउंड्री से दो सौ बानवे रन बनाने का, दो सौ बानवे रन भी अगर हम रणजी की बात करें, डोमेस्टिक मैच की बात करें, तो किसी ने भी नहीं बनाया था दो सौ बानवे रन, मतलब बाउंड्री से दो सौ बानवे रन, तो एक बड़ी उपलब्धि है। तमाम रिकॉर्ड इन्होंने बनाए हैं।
बिल्कुल, वो तो आउट हो गए, वरना चार सौ रन भी बड़े आराम से मार देते और बहुत ही ज़्यादा एलाइट लिस्ट में बहुत ही ज़्यादा मतलब एलिट लिस्ट में शामिल हो जाते, क्योंकि देखा जाए तो अभी तक इंडिया की तरफ से तो फर्स्ट क्लास में किसी ने भी चार सौ रन मारे नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
Highest I guess Prithvi Shaw का है, असम के खिलाफ मारे थे उन्होंने, थ्री सेवेंटी नाइन था उनका।
बिल्कुल।
और अगर यहाँ पे tanmay agarwal बना देते चार सौ रन तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा रिकॉर्ड बना देते।
बिल्कुल, अगर रिकॉर्ड की बात करें तो सबसे ज़्यादा रन अगर भारतीय ने किसी ने मारा एक पारी में तो निबालंकर हैं जो चार सौ रन बनाया था, उसके बाद पृथ्वी शॉ 379 और उसके बाद tanmay agarwal तीन सौ छाछठ।
हम्म।
मतलब बहुत ज़्यादा दूर नहीं थे रिकॉर्ड तोड़ने के, अगर कुछ रन और बना देते तो शायद प्रथम पे आ जाते। लेकिन जिस तरीके से परफॉर्मेंस था श्वेता, जिस तरीके से बल्लेबाजी की, मतलब 26 चौके आप अगर मार मार रहे हैं फर्स्ट क्लास cricket में, बहुत बड़ी बात है। और इनका स्ट्राइक रेट हमने देखा 200 से ज़्यादा का स्ट्राइक रेट, मतलब आप टेस्ट cricket में टी ट्वेंटी से भी बेहतर स्ट्राइक रेट में खेल रहे हैं।
हम्म।
अगर कोई खिलाड़ी टी ट्वेंटी में 200 के स्ट्राइक रेट से खेलता है, हम काफ़ी तारीफ करते हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बहुत बढ़िया रन बना रहा है। लेकिन इस खिलाड़ी ने मतलब टेस्ट मैच में 200 से ज़्यादा के स्ट्राइक रेट से खेला, सबको अचंभित कर दिया। मतलब इतना तेज, मतलब काबिले तारीफ बल्लेबाजी,
बिल्कुल, इससे पता चलता है कि इंडिया में कितना ज़्यादा टैलेंट है। मतलब अभी इंटरनेशनल cricket में देखिए इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि बीसीसीआई या फिर टीम सिलेक्शन कमेटी के पास इतना ज़्यादा हेडेक है, सरदर्द है कि कैसे किस प्लेयर को हम प्लेइंग इलेवन में जगह दें, किस प्लेयर को बिठाएं, इतना कंपटीशन।
टैलेंट है, बिल्कुल कंपटीशन है, बिल्कुल।
लेकिन अब नए नए लड़के भी तैयार हो रहे हैं इंटरनेशनल cricket के लिए कि किस हिसाब से वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, जिस हिसाब से डोमेस्टिक बल्लेबाजी के सरफराज खान इतनी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, उन्हें नहीं मिल रहा है मौका।
<laughs> हम अभी कुछ दिन पहले यही बात कर रहे थे, बिल्कुल हम लोग यही बात कर रहे थे कि अभी Sarfaraz Khan back to back performance कर रहे हैं, मौका नहीं मिल रहा है। रजत पाटीदार की बात कर रहे थे, लेकिन उन्हें तो स्क्वाड में शामिल कर लिया गया।
हम्म।
लेकिन अब एक और खिलाड़ी सामने आ गए, tanmay agarwal।
tanmay agarwal.
तो अब कंपटीशन इतना बढ़ गया है, मुझे नहीं लगता कि जो खिलाड़ी मतलब अभी ऑलरेडी वेटिंग में है, लगातार सरफराज खान बढ़िया बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अच्छा अच्छा खेल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद मौका नहीं मिल रहा।
हम्म।
लेकिन इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस जिस तरीके से है, मुझे लगता है अभी हाईलाइटेड हो गए हैं ऑब्वियसली बहुत।
बिल्कुल हो चुके हैं, इतना बड़ा रिकॉर्ड बनाया है, बिल्कुल।
हाँ, अब इन पर निगाहें रहेंगी, सेलेक्टर्स की निगाहें इन पे रहेंगी और इनको फ्यूचर में, अभी तो इतनी जल्दी तो मुझे नहीं लगता, लेकिन हाँ बहुत अर्ली हो गया, लेकिन फ्यूचर इनका बहुत अच्छा होने वाला है और आईपीएल वाईपीएल में भी खेलने का इनको ज़बरदस्त मौका मिलेगा।
टू अर्ली टू से हो सकता है कि अगर ऐसे डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्म करते रहे तो शायद नेक्स्ट ईयर जब आईपीएल का ऑक्शन वगैरह हो तो शायद उसमें इन्हें मतलब कि खरीदा जाए, कोई टीम शायद परचेज कर ले।
हाँ
वो चीज़ तो खैर देखने वाली होगी।
बिल्कुल।
अभी तो फिलहाल डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। बाकी आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।